दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने यहाँ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को लेकर कहा कि मोदी जी फिर से सरकार में आएंगे तो दो महीने में योगी जी हट जाएंगे, उनको कैसे जवाब देंगे?
केजरीवाल जी को मैं जवाब देना कुछ वाजिब समझता नहीं हूँ। वो कई चीज़ें बोलते हैं। उन्होंने अपने एक टाइम पे अपने बच्चों की कसम खा के कहा था कि वो पॉलिटिक्स में नहीं घुसेंगे, तो वो जो आदमी अपना भविष्य नहीं तय कर पाता है वो हम लोग का भविष्य कहाँ से तय करेगा।
अस्सी में अस्सी बड़ा टारगेट है।
जब टारगेट बड़े होते हैं तो सोच भी बड़ी होती है और कोशिश भी ज़्यादा होती है।
लेकिन सर विपक्ष तो कह रहा है आप लोग अस्सी में अस्सी यहाँ कह रहे हैं, चार सौ पार वहाँ कह रहे हैं, चार सौ पार इस बार होगा। वो कह रहे हैं डेढ़ सौ सीटें भी नहीं आएंगी, महंगाई बेरोजगारी मुद्दा है, कैसे सामना कर रहे हैं इन चीजों का फिर आप लोग?
विपक्ष कितनी सीटों पर लड़ रहा है उस पर सवाल करना चाहिए। विपक्ष को ये सोचना चाहिए कि किस तरह से वो सीटें जीतें। हम 400 जीते या तीन सौ निन्यानवे जीते या 405 जीते, उससे कोई ख़ास फ़र्क पड़ता नहीं है। अंत में हम लोग जीतेंगे।
यूं तो उत्तर प्रदेश की अस्सी की अस्सी सीटें जरूरी हैं, महत्वपूर्ण हैं और मुख्यमंत्री yogi adityanath के साथ साथ प्रधानमंत्री कहते रहे हैं अस्सी से अस्सी का टारगेट है और जनता समर्थन जरूर देगी। श्रावस्ती इनमें से एक महत्वपूर्ण सीट है जहां से saket mishra भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी और इस वक्त मेरे साथ हैं। साकेत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या तैयारियां हैं चुनाव की?
नौ साल से तैयारी कर रहे हैं लोगों के बीच में काम करके, तो आशा है वो काम फल लाएगा और लोगों के दिल में जो जगह बनाई है उसका असर देखेंगे हम लोग।
आप जनता के बीच जा रहे हैं, कैसे उनसे बात हो पा रही है, वो क्या कह रहे हैं, क्या मुद्दे हैं श्रावस्ती के?
श्रावस्ती जो लोकसभा क्षेत्र है ये भारत के दोनों ज़िले आकांक्षी ज़िले हैं। दोनों में जितना विकास होना चाहिए नहीं हुआ है। साठ पैंसठ साल से पूर्वांचल के लिए किसी ने नहीं सोचा था, इस समय सोचा है। माननीय मुख्यमंत्री yogi adityanath जी ने पहले इन पूर्वांचल विकास बोर्ड में काम शुरू किया और इन दोनों ज़िलों में काफ़ी काम इस समय प्राथमिकता दे करके चल रहा है। तो मुद्दा यहाँ पे केवल विकास है और तीव्रता विकास में लाने की बात है बस।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने यहाँ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को लेकर कहा कि मोदी जी फिर से सरकार में आएंगे तो दो महीने में योगी जी हट जाएंगे, उनको कैसे जवाब देंगे आप?
केजरीवाल जी को मैं जवाब देना कुछ वाजिब समझता नहीं हूँ। वो कई चीज़ें बोलते हैं। उन्होंने अपने एक टाइम पे अपने बच्चों की कसम खा के कहा था कि वो पॉलिटिक्स में नहीं घुसेंगे, तो वो जो आदमी अपना भविष्य नहीं तय कर पाता है वो हम लोग का भविष्य कहाँ से तय करेगा।
अस्सी में अस्सी बड़ा टारगेट है।
जब टारगेट बड़े होते हैं तो सोच भी बड़ी होती है और कोशिश भी ज़्यादा होती है।
लेकिन सर विपक्ष तो कह रहा है आप लोग अस्सी में अस्सी यहाँ कह रहे हैं, चार सौ पार वहाँ कह रहे हैं, चार सौ पार इस बार होगा। वो कह रहे हैं डेढ़ सौ सीटें भी नहीं आएंगी, महंगाई बेरोजगारी मुद्दा है, कैसे सामना कर रहे हैं इन चीजों का फिर आप लोग?
विपक्ष कितनी सीटों पर लड़ रहा है उस पर सवाल करना चाहिए। विपक्ष को ये सोचना चाहिए कि किस तरह से वो सीटें जीतें। हम 400 जीते या तीन सौ निन्यानवे जीते या 405 जीते, उससे कोई ख़ास फ़र्क पड़ता नहीं है। अंत में हम लोग जीतेंगे। जो काम हुआ है, हर दिल में इस समय मोदी है। जो आज हम लोग ने मोदी जी की जनसभा थी, एक लोकसभा की जनसभा थी यहाँ पे, उसमें करीब एक लाख सत्तर हज़ार लोग आए होंगे आज। और शाम को उसी शहर में माननीय yogi adityanath जी की सभा थी, उसमें भी एक इंच ज़मीन नहीं बची थी। तो ये डबल इंजन सरकार ने जो एक अलग सी जगह बना ली है लोगों के हृदय में अपना काम करके, क्योंकि जो बुनियादी सोच है, जो बुनियादी ज़रूरतें हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, बुनियादी ढांचा, रोज़गार, ये सब, सुरक्षा, ये सब चीज़ें डबल इंजन सरकार में धीरे धीरे आ रही हैं। इसलिए मेरे को कोई ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि मुझे लगता है कि जो जनता है उसने अपना मन मना, मना लिया है कि किस तरह वोट करना है और वो लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं।
योगी जी का एक बयान आया अभी एक रैली में, बल्कि बार बार वो पाकिस्तान को लेके बातें कहते रहे हैं। अब वो कह रहे हैं छः महीने में सरकार अगर हम, हमारी बनती है, बनी जाएगी वो कह रहे हैं, और आप लोग भी आश्वस्त हैं इसको लेकर, तो पीओके हमारा हो जाएगा छः महीने में।
ये मैंने ये बयान सुना नहीं है, तो इसलिए मैं कभी जो बयान मैंने स्वयं ना सुना उस पर मैं टिप्पणी नहीं देता हूँ। पीओके पे हम लोग का हक तो है ही, हम लोग जे एंड के असेंबली में भी इसीलिए पीओके की सीट्स को खाली रखते हैं, तो हक हमारा है ही और हमारी, हमारा उद्देश्य भी है कि हम लोग उसको भारत में एक अखंड भारत में ला सकें।
आपके पिताजी nripendra mishra राम मंदिर से जुड़े रहे, आपको यहाँ से टिकट मिला, कई सवाल भी खड़े किए गए, उन सवालों पर मैं बात करूंगी, लेकिन पहले राम मंदिर कितना बड़ा मुद्दा है और जिस वक्त राम मंदिर बन रहा था क्या बातचीत होती थी, भव्य मंदिर कैसे बनाना है, क्या तैयारियां करनी है, जनता का सपना कैसे पूरा करना है?
मेरी, मेरे पिताजी मेरे से बड़े भी हैं और हम लोग के परिवार में कभी भी दफ्तर की चर्चा घर पे नहीं होती है। हम लोग अपना दफ्तर दफ्तर रखते हैं, परिवार की बात परिवार में करते हैं। हाँ, ये ज़रूर मैं कहूँगा कि शायद उनके जीवन का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण जिम्मेदारी थी रामलला के मंदिर को बनाना। और रामलला का जो मंदिर बना है ये केवल धार्मिक मुद्दा नहीं है, ये भारत की संस्कृति को जो एक बेड़ी थी जिसमें बांध रखा था, जो कि कॉलोनियल जंजीर में बांधा हुआ था, उसको तोड़ा है राम मंदिर के बनने से। हमारे देश में सनातनी हिंदुओं में और हमारी संस्कृति से जो लोग जुड़े हुए हैं उन सब में स्वतंत्रता आई है सोच में, क्योंकि उनको लगता है कि अब हमारा जो सांस्कृतिक इतिहास है वो भी एक्सेप्टेबल हो गया है।
फिर राम मंदिर को लेकर सवाल भी बहुत हुए सर, वो तो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने हथिया लिया है राम मंदिर को, वो जनता को दिखाना चाहते हैं कि राम मंदिर मतलब भारतीय जनता पार्टी, और इसी पे वोट भी मांग रहे हैं आप लोग। क्या कोई मुद्दा है, उनको क्या जवाब देंगे?
भारतीय जनता पार्टी विकास पर वोट मांगती है और हमारी जनता इतनी समझदार है कि हमारी जनता हमेशा सोच समझ के वोट करती है और सही मुद्दों पे वोट करती है। राम मंदिर भी एक मुद्दा है और इसमें हथियाने की कोई बात नहीं है। मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में मंदिर बना, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया, उस जजमेंट का क्रियान्वयन हुआ है पूरी तरह शांति के साथ। तो इस ये मेरे लिए गर्व की बात है, इसमें हथियाने की कोई बात नहीं है।
वो कह रहे हैं इवेंट बना दिया था उस प्रोग्राम को उन्होंने।
काश उन लोग को भी इस इवेंट में उनमें इतनी धार्मिक जज्बात होते कि वो आ करके इस इवेंट में भागीदार बनते, एक ऐतिहासिक मौके मौके पर और ऐतिहासिक धार्मिक मौके पर अगर वो आते और भगवान राम के सामने शायद शायद हाथ जोड़कर प्रार्थना करते तो उनको भी सद्बुद्धि आ जाती।
विपक्ष का कोई नेता अभी तक दर्शन करने नहीं आया, कुछ एमएलसी जरूर आए थे congress के, लेकिन समाजवादी पार्टी के नेता अयोध्या आते हैं, दर्शन किए बिना चले जाते हैं। क्या मैसेज देना चाहते हैं?
केवल ईश्वर जानते हैं, ये सब उनका व्यक्तिगत सोच का की बात है। मेरी आशा ये ज़रूर है कि भगवान राम इस देश के धार्मिक एवं सांस्कृतिक कोर के एक ऐसे बिंदु हैं जिससे कोई भारत की संस्कृति राम के बिना नहीं हो सकती है। राम है तो भारत है, और अगर इससे आदमी नहीं जुड़ पाता है तो ये उनका दुर्भाग्य ही कहूँगा।
जब राम मंदिर बन के तैयार हुआ, क्या भावना थी आपकी? क्योंकि सभी की आस्था जुड़ी है, बल्कि मैं ये नहीं कहूंगी हिंदू, बल्कि हर धर्म की आस्था, जो अयोध्या के मुस्लिम है वो भी पूरा सपोर्ट दे रहे हैं।
मुझे नहीं लगता कि किसी ने भी जो उस दिन प्राण प्रतिष्ठा देखी, किसी के भी आंखों में आंसू नहीं आए थे, और वो खुशी के आंसू थे। और लगातार जो 500 की घुटन थी, 500 सालों की घुटन थी, ये घुटन हट गई थी।
80 का टारगेट कैसे पूरा करने वाले हैं? जनता के बीच जा रहे हैं, क्या कह रही है जनता कि आने वाले समय में और क्या काम करें अगर आप सांसद बन जाते हैं?
ये काम तो लगातार चलता है, जनता कभी भी एक मुद्दे पर वोट नहीं देती, जनता पूरे समय का देख करके देती है। और आगे अभी बहुत काम बचा हुआ है हम लोग के पास। हम लोग को विकास की गति तेज़ करनी है, हमें यहाँ पे टेक्नोलॉजी को लाना है इस देश में। पूर्वांचल में व्यक्तिगत रूप से मेरे को टेक्नोलॉजी लाना है जिससे कि हमारे स्वास्थ्य और शिक्षा सेवाएं अच्छी हों। हम लोग को उद्योग लाना है, तो करने के लिए तो बहुत कुछ है। भारतीय जनता पार्टी में मानसिकता करने की है, दूसरी तरफ मानसिकता रहती है कि टुकड़े टुकड़े की बात करके देश को तोड़ करके लोगों को आप थोड़ा सा भ्रमित रखें कि लोग कोई पूछ ना पाए कि विकास हो कैसे रहा है।
आप पूर्वांचल की बात कर रहे हैं, मेरे राजा भैया से बात हुई, उन्होंने कहा मैंने अपने समर्थकों को कह दिया है कि जहां मन करे वहां वोट दो। कई सीटों पर उनका प्रभाव देखा जा रहा है। आप क्या, क्योंकि ये भी बातें कही गई कि उन्होंने राज्यसभा चुनाव में bjp को सपोर्ट किया तो हो सकता है अब भी bjp को सपोर्ट करें, लेकिन बहुत खुलकर या न्यूट्रल दिखाने की कोशिश करें, खुलकर सामने नहीं आ रहे हैं वो इस बार।
मैं परिचित नहीं हूँ उनसे और उनका ये कार्यक्षेत्र भी नहीं है ज़्यादा, तो मुझे लगता है कि जो भी सपोर्ट करे हम लोग को अच्छा होगा, जनता सपोर्ट करे। पर अंत में हमारी पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी और हम लोग को सपोर्ट चाहिए केवल भारतीय जनता से।
चार सौ पार टारगेट पूरा हो जाएगा?
मेरी आशा यही है, काफ़ी विश्वास भी है, क्योंकि हर जगह से इस समय मोदी जी के लिए जो प्यार उमड़ता दिख रहा है वो प्यार ज़रूर वोट्स में ट्रांसलेट होगा।
सर, नाना पटोले ने मुख्यमंत्री yogi adityanath को लेकर कुछ बयान दिया, उस पर बड़ी नाराजगी बढ़ी है, उनको क्या कहेंगे आप?
देखिए, कुछ लोगों को सुर्खियों में आने में मज़ा आता है। होता क्या है, सूरज को, सूरज की रोशनी से चंद्रमा भी चमकता है। तो जो लोग स्वयं को ना मुद्दा होता है ना कुछ कार्य कर पाते हैं, कभी-कभी वो लोग टिप्पणी करके सबसे आसान होता है कि ऊंचे आदमी पर आप कीचड़ फेंक दीजिए, या वो एक कहावत होती है कि मैंने किसी को गाली दे करके अपना नाम कमा लिया, तो ठीक है, सबकी आदत होती है। हम लोग को हर इशू पे रिस्पॉन्ड करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग का रिस्पॉन्स होता है काम करना।
जनता से क्या कहेंगे आप? 25 मई को वोटिंग होने वाली है, क्या कहेंगे जनता?
सबसे पहले कहूँगा कि सब लोग ज़रूर वोट करें, सबसे ज़रूरी है, वो भारत माता के प्रति जिम्मेदारी है हर वोटर की कि वोट करें। पर दूसरा, वो लोग, मैं तीन सवाल जनता से पूछता हूँ। पहला सवाल कि पिछले दस वर्ष में जो काम हुआ है, क्या आपके जीवन में सुधार आया है और क्या ये सुधार भेदभाव के बिना आया है। दूसरा, आपकी कल्पना में जो भारत है या जो भी क्षेत्र है, आ, हमारा यहाँ श्रावस्ती लोकसभा क्षेत्र है, उस कल्पना में किस तरह का नेतृत्व आपको चाहिए भारत को आगे बढ़ाने के लिए, और मुझे विश्वास है लोग कहेंगे narendra modi जी का। तीसरा, उम्मीदवारों को देख लीजिए, क्या उम्मीदवार जो लोग आए हैं उनके पास रिकॉर्ड है पहले का काम करने का, किस तरह के काम किया है, ईमानदारी से किया है, भ्रष्टाचार का विरोध किया है, आ, किस तरह से योजनाओं का क्रियान्वयन किया है, और आपदा समस्याओं में किसने किसने मदद की है।
सर, ओबीसी आरक्षण, ओबीसी में मुस्लिम आरक्षण, अल्पसंख्यक आरक्षण की बात की गई, आर्थिक सर्वे की बात की गई, विरासत पे टैक्स की बात की गई, ये मतलब भटकाने की कोशिश नहीं है जनता को ऐसी बातें कह के, या बांटने की कोशिश नहीं है? वो तो bjp पे आरोप लगाते हैं और खुद बांटने की राजनीति कर रहे हैं।
टुकड़े टुकड़े गैंग के को का मैं क्या कहूँ, ये दुख की बात है। जो चीज़ शायद इस तरह की बातें करके, जो चीज़ उन्नीस सौ सैंतालीस में करके गए, वही चीज़ हम लोग अभी फिर से कर रहे हैं। हमारा समाज, भारतीय समाज जो है और हमारी जो सरकार है, वो सबके लिए लगातार काम करती है बिना भेदभाव के। किसी को ये, ये मनगढ़ंत समझिए प्रोसिक्यूशन कॉम्प्लेक्स जो कहते हैं कि एक, वो इसलिए होता है जिससे कि लोग भ्रमित रहें और वो ये ना पूछे। मैं बड़ा बेसिक उदाहरण देता हूँ, मैं कहता हूँ आपस में अगर आप लड़ाई करवाते रहिए तो कोई किसी के पास समय नहीं रहता ये पूछने का कि ट्रांसफार्मर जल गया है तो क्यों नहीं वो जल्दी मिट रहा है, या रोड अगर कोई कह के गया है क्यों नहीं हो रही है, या आप जैसे देख के आए तेलंगाना की सरकार में जो congress ने काम किया है या कर्नाटका में जो काम नहीं हो रहा है वो काम क्यों नहीं हो रहा है, जिससे जनता सवाल ना पूछे। इसलिए टुकड़े टुकड़े गैंग उनको वो एक जादुई कॉन्स्पिरेसी सुनाती रहते हैं जिससे कि लोग भ्रमित रहें।
saket mishra को जनता का समर्थन मिल रहा है, nripendra mishra के बेटे को जनता का समर्थन मिल रहा है, या भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी और मोदी जी के सारथी के रूप में जनता का समर्थन मिल रहा है?
देखिए, मोदी जी हमारी पार्टी के प्रधानमंत्री नहीं, हर पार्टी के हर कार्यकर्ता के हर एक्शन में उनकी गाइडेंस है, उनकी एनर्जी है और उनका काम है। तो हम लोग सब लोग उनके सैनिक हो सकते हैं, पर वोट अंत में पूरी टीम को मिलता है, जिस टीम के कैप्टन हैं माननीय मोदी जी, दिशा निर्देश देते हैं माननीय मोदी जी, और अंत में जब पार्टी शब्द होता है तो ये पार्टी है, इसमें अनेक लीडर्स हैं, सब लोग काम करते हैं, पर मोदी जी जिस तरह से हृदय सम्राट बने हैं भारत में, शायद गांधी जी के बाद उतना बड़ा कोई किसी ने पूरे भारत में लोगों के हृदय को में स्थान नहीं पाया होगा। उस स्थान से कोई कंपेयर कर ही नहीं सकता है।
आखिरी सवाल सर, saket mishra जी का लक्ष्य क्या है श्रावस्ती के लिए और देश के लिए?
श्रावस्ती के लिए मेरा लक्ष्य है, बाकी के लिए मैं बहुत छोटा हूँ। यहाँ पे मुझे स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार और जन सुविधाओं को आसानी से जनता तक पहुँचाना है, बस।
Thank you so much sir. Saket Mishra Shravasti से प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर। उनका कहना है कि जनता का समर्थन मिलेगा, 400 पार का टारगेट है, टारगेट बड़ा होता है तो मेहनत करने में मजा आता है और तभी जनता आपको साथ भी देती है और आपको समर्थन भी देती है। कैमरा सहयोगी संजीव के साथ अनामिका पांडे, Republic Bharat, बलरामपुर।